मुझे मधुजी है जी मुवारे पास इंकी आज 14 सिटिंग कंप्लीट हुई है तो इंको कादिशाली प्रॉब्लम थी यह कुद बताएगी हमने बुझे ट्रीट्मेंट दिया है एक्टूपेसर सुजो क्रीट्मेंट दिया कलर थेरेपी तो किल्के लोगों मेंने प्रॉब्लम थी और कितना इंजी दा कंट्रॉल हुआ यह कुद बताएगी मुझे जो सर्वाइकल की लिकत थी उसमें मुझे बहुत आराम है मेरे हाथ केकल्दे के दर्ब में मुझे बहुत आराम है पेट से में बहु जादा परेसां थी वो मेरी लग बग असी पर्तिशत समश्या खतर होती है क्या प्रॉब्लम पेट में क्या रहता प्रॉब्लम मुझे हर टाइम जैसे मोशन का प्रेसर फीट होता था बाद बाद जैसे बीखुल भी हर टाइम बेचे नी रखी और अब मैं पूरे दिन अग्दम चैन से रखी हूँ बहुत मुझे आराम है पेट जैसे आप बताती है भी डॉक्तर ने बताया है जो छोटी आं तेक वारी बहुत मतब कई डॉक्तरों के ने चेकर लगाए उन्होंने छोटी आंक के जो उसका जो फ्लूड है वो डिसॉर्डर बताया था और जो यह बाजो में जो आपको प्रॉब्लम थी उठाने में पीछे करने में एकदम रिलेक्स है हाथ में कोई कई कोई समश्या नहीं है खोड़ा सा भारीपन जो जरूर में शुक्त होता है वो अभी सुटिं लेए रही हुँ है मतलो 90% कर नहीं कर रही है आपी बाजू ठीक है और पेट में इनका क्या थी प्रॉब्लम उनको दिन में तीन जार बाह जाना पड़ता था अपने क्या थी ट्रीटमेंट लिया था इमाने शुक्त है मैं बहुत से नहीं कर दो नहीं कर वाए लेकिन किसी का गोज़ा सर नहीं था आइड़ेदी दो आपने टाइम कर दी तो फाइदा नहीं दिला यहांने के बाद मुझे बहुँ अच्छा फाइदा मेरा थी यहां नेगबाद जी पहली सिटिंग से हम यहीं बोलते हैं कि आप यह हमारी पांच सिटिंग कराओ कम से कम और आपको रिलीज होगा तो आगे बढ़ेंगे पर मातमागी ऐसी देह रही है पहली सिटिंग से आराम आने लगा तो इनको भी पॉजिटिविटी आया वरना यह फ्यूचर में ठील हो जाएंगे जिसको भी प्रॉब्लम हो है तो इसको यह ही कहते हूंगे अपको प्रशर के लिए चला हूँ